कैमेर मेर मादेश के साथ आशा खानम डीडी निउस बैंगलोग और एक नई सरकार बनने की अपनी कवायत एक तरह से शुरू कर चुकी है आज बीएस यदियुरप्पा ने मुख्यमंत्री पत की शपत ली है उन्तिस तारिक को वो अपना बहुमत सिद्ध करेंगे लेकिन आईए इस पर तमाम चुनोतियां क्या हैं और किस तरह का सफर रहेगा क्या प्रात्मिक्ता रहेंगी इस पर हम विस्तार से बात करेंगे लेकिन उससे पहले एक नजर डालते हैं कि बीएस यदियुरप्पा का राजने तेक सफर कैसा रहा है अभी तक 27 फरवरी 1947 को मांडिया जिले में इनका जन्म हुआ बीएस यदियुरप्पा कॉलेज के दिनों से ही आरेसस के सदस्य रहे हैं सक्रिय रहे हैं आरेसस के सक्रिय कारेकरता के रूप में 1972 में शिकारी पूरा तालुका के जनसंग अध्यक्ष से शुरुवात की राजनेतिक सफर की शुरुवात कॉलेज की दिनों से हुई 1975 में यदियुरप्पा शिकारपूरा नगर पालिका से अध्यक्ष चुने गए 1975 में आपातकाल के दौरान 45 दिन तक बिलारी और शिमोगा की जेल में भी रहे सक्रिय कारेकरता रहे हैं तमाम मसलों पर आवास बुलंद करते रहें उसी का असर दिखाई दिया जस तरह से आपातकाल के समय वो जेल में रहें 1977 में जनता पार्टी के सचिफपत पर काबिज होने के साथ ही राजनेतिक कद बढ़ा और यहां से सक्रियता बढ़ी 1983 में पहली बार पहुचे विधान सभा विधान सभा पहुचने के साथ ही कई ऐसे एक तरह से कह सकते हैं कि मसले थे जिन पर पुर्जोर तरीके से काम करना था यदियूरप्पा को और 1983 से 1994 तक चार बार चुन कर विधान सभा पहुचे जिसमें एक बढ़ा बहुमत रहा है किसानों से जुड़े आंदोलनों को लेकर साथ चलते रहें उनकी आवास को बुलंद करते रहें 1985 में शिमोगा जिले के बीजेपी अध्यक्ष नियुक्त ह अपनी सक्रियता के दौरान जिन समुदायों को इन्होंने अपने साथ जोड़ा वो हाश्ये पे रहे थे पिशली सरकारों के और ये भी देखा गया कि पार्टी के विस्तार में एहम भूमिका निभाई भारती जनता पार्टी को करनाटेक दक्षन के एक ऐसे राज्य में उ भूमिहीन किसानों और वंध्वा मजदूरों की समस्याओं से जुड़े बड़े आंदोलन किये कई ऐसे आंदोलन रहे जिन्हें इन्होंने निशकर्ष तक पहुचाया और यही एक कारण रहा जिसमें आज भी हमने देखा कि अपने शपत ग्रहन के समय जब गले में हरा प भूमिका में भी तमाम उन सरकार के कदमों पर सवाल उठाए उन तमाम अत्याचारों पर सवाल उठाए जो वहां की हाश्ये पे जो जनता थी उसको लेकर लगातार सरकार उन पर दमन कर रही थी 12 नवंबर 2007 को पहली बार राज्य के मुख्यमंत्री बने मुख्यमंत्री बनने का सफर जरूर ये दियुरप्पा के जीवन में काफी एक तरह से कह सकते हैं दिल्चस्प रहा है 30 मई 2000 आज को दूसरी बार ये दियुरप्पा राज्य के मुख्यमंत्री बने चुनोतियां हमेशा उनको घेरे रही हैं जो दिखाई भी देता है जिस तरह का उनका कारेकाल रहा अपने मुख्यमंत्री बनने के दौरान 2011 में ब्रश्टाचार के आरोपों के चलते कुर्सी गवानी पड़ी थी ये एक बड़ा मोर था भारती जनता पार्टी के लिए भी करनाचक में जो जनाधार था जो पकड़ थी उसे लेकर बीजेपी से अलग होकर करनाचक जनता पक्ष पार्टी बनाई उन्होंने इसका भी एक सदमा था लेकिन विचारधारा से भारती जनता पार्टी के इतने नस्दीक थे कि इसके बावजूद 2014 में फिर बीजेपी में लोटे और उस लोटने के बाद से करनाचक में भारती जनता पार्टी को जुब मस्बूती दी मैं 2018 के विधान सबा चुनाओ के बाद 30 बार मुख्य मंत्री बने जो बताता है कि जो पकड़ जमीनी मुद्धों पर जमीनी लोगों के साथ जो उनके आंदोलन रहे हैं जो उन की आज चौथी बार राज्य की कमान समाली है हमने देखा जिस समय वो शपत ले रहे थे उस समय भी जिस तरह का लोगों में उत्सा दिखाई दे रहा था उनकी शपत ग्रहिंट समहारों में भी और साथी साथ जो तमाम वो मुद्धे रहे हैं जो चुनाओं के दौरान उन् रहे थे गटबंदन के भीतर से भी और बाहर जनता में भी और यही एक तरह से नतीजा रहा करनाटक की सरकार का कि जनता के बहुमत के इतर जाके ये गटबंदन हुआ था जिसका नतीजा रहा कि कुमार स्वामी की सरकार गिरी और आज ये दुरप्पा ने एक तरह से मुख पता देते हैं कि करनाटक का मौझूदा सियासी अंकगडित क्या कहता है दो सो पच्चिस कुल संख्या है विदान सभा की जिसमें अयोग्य जो अभी कल स्पीकर ने तीन विधायकों को अयोग्य घोशित करा है बीजेपी की संख्या 105 है कॉंग्रेस जेडियस गटबंदन 99 है बीजेपी एक है निर्दलिय एक है तो ये है मौझूदा करनाटक का विधान सभा की जो संख्या है और उसमें अब लगातार जो घटना क्रम रहा है उसके बाद जो अंकगडित सामने आया है एक सीच स्पीकर की लंबित स्तीफे जो हैं वो 14 हैं इस समय चौदा स्तीफों प के लिए होगा उन्तिस तारीक को अपना बहुमत सावित करना इस पर करेंगे चर्चा वक्त एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक